Hello and welcome to Life in Layers. मैं संदीप आज आपको बताऊंगा ऑल्ट की की ताकत के बारे में। विंडोज़ वाले ऑल्ट, मैक वाले ऑप्शन। प्रीमियर पे काम कर रहे हो तो ये की के बारे में पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप फ़ोन से फुटेजेस लेते हो, कैमरा से लेते हो, DSLR से लेते हो, सबका बाय डिफ़ॉल्ट नेम फुटेजेस का कुछ और आता है। आप जब उसको इंपोर्ट करते हो अपने प्रोजेक्ट के अंदर और फिर जब उनको टाइमलाइन पर डालना स्टार्ट करते हो तो कई बार ऐसा होता है आपको लगता है कि यार ये की ये वाली क्लिप यहाँ होनी चाहिए थी, ये वाली क्लिप यहाँ, थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है, थोड़ा सा होच पोच होने लगता है टाइमलाइन के ऊपर। तब आपकी हेल्प करेगी ऑल्ट की बहुत ज़्यादा। ऑल्ट की के बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं, वही मैं बताने के लिए इस क्लास में आया हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए प्रीमियर तो छोड़िए, ये देखिए ये क्लिप है, मैंने ऑल्ट प्रेस किया, देखिए मेरा ऑल्ट प्रेस कर रखा है और मैं इस क्लिप को ऐसे ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ तो देखिए यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देता है ये क्लिप, ये उस फाइल को कॉपी पेस्ट कर दिया। सेम चीज़, पहला copy paste clip, clip selected है, ये क्लिप सेलेक्टेड है, इसको मैंने पहले ऑल्ट प्रेस किया। आप मेरे यहाँ पे कीज़ देखते रहिएगा, मैं की यहाँ कर देता हूँ। मैंने ऑल्ट प्रेस किया और इसको उठा के यहाँ डाला, ऑडियो वीडियो दोनों कॉपी पेस्ट हो गया। ठीक है, आप चाहो तो इसको ऊपर भी कर सकते हो, जिसको मैं ऊपर लेके जाऊंगा तो देखिए ये वाली जो वीडियो है वो कॉपी हुआ है। सेम चीज़ आप ऑडियो के साथ भी कर सकते हो, कॉपी पेस्ट हो गया। अगर आपको सिर्फ इस क्लिप के अंदर वीडियो कॉपी पेस्ट करना है, ऑडियो नहीं लाना है, तो आप इसको सेलेक्ट मत करो, पहले ऐसे बाहर क्लिक करो और पहले ऑल्ट प्रेस करिए और अब उठाइए तो देखिए सिर्फ वीडियो पार्ट इधर आया है और ये क्लिप जो है लिंक्ड ही है। आप चाहो तो ऑडियो को भी कर सकते हो अलग अलग। ठीक है, ओके, ये हुआ copy pasting. Copy pasting timeline के ऊपर हमने करी पूरे क्लिप को और वीडियो और ऑडियो को इंडिविजुअली। सेकंड जो बहुत बेनिफिट मुझे लगता है इसका वो है इफेक्ट्स कंट्रोल के अंदर, और वो कैसे है, ये क्लिप है, मैंने स्केल के ऊपर एक एनिमेशन लगाया और एक एनिमेशन मैंने स्केल का यहाँ पर लगाया, और मैं चाहता हूँ कि एक की फ्रेम, जो ये की फ्रेम थे, एक की फ्रेम मैं यहाँ चाहता हूँ, पर मैं चाहता हूँ उसकी वैल्यू वही हो जो इस की फ्रेम पे, तो आप ऑल्ट प्रेस करके इस की फ्रेम को उठाइए, की फ्रेम भी कॉपी पेस्ट होते हैं। आप ऑल्ट से की फ्रेम्स को भी कॉपी पेस्ट कर सकते हो। ओके, दूसरा, सॉरी तीसरा <laughs> ये क्लिप है, मैंने ऑल्ट प्रेस किया, मैं अप की दबा रहा हूँ, जो एरो कीज होती हैं उसमें अप की दबा रहा हूँ, तो देखिए मेरा वीडियो ऊपर जा रहा है। ऑडियो भी ऊपर आने की कोशिश कर रहा है इस टाइम पर, ऑडियो के पास कहीं स्पेस नहीं है ऊपर जाने के लिए, क्योंकि वो वीडियो वाले में तो जा नहीं सकता, इसलिए सिर्फ आपको वीडियो दिख रहा है। पर वहीं अगर मैं डाउन की करता हूँ तो वीडियो के पास भी स्पेस होगा और ऑडियो के पास भी स्पेस होगा, तो देखिए ये ऐसे ऊपर नीचे आप कर सकते हो। ठीक है, चौथा, चौथा जो इसमें आपको बहुत यूज़फुल होगा वो होगा एक ये कि कई बार ऐसा होता है कि आपको किसी क्लिप के अंदर आपको सिर्फ वीडियो को ट्रिम करना है पर साथ में ये ऑडियो भी ट्रिम हो जाता है। तो आप क्या कर सकते हो, या तो इसको कंट्रोल एल शॉर्टकट होता है, कंट्रोल एल, आप इससे दोनों को अनलिंक करो और फिर इसको ड्रैग करके ट्रिम करो, या फिर ऑडियो को ट्रिम करो, क्योंकि ये दोनों अनलिंक हैं। पर हमको ये तो करना नहीं है, तो लंबा प्रोसीजर है। मैंने इसको फिर लिंक कर दिया। आप ऑल्ट प्रेस करिए, ये मैंने ऑल्ट प्रेस किया और देखिए मैं ट्रिम कर रहा हूँ तो मेरा सिर्फ वीडियो ट्रिम हुआ है। कंट्रोल जेड, आप सेम चीज़ इसके साथ भी कर सकते हैं, ऑल्ट प्रेस करिए और इसको मैंने ट्रिम कर दिया। और इसकी अच्छी बात क्या होती है कि आपका ऑडियो और वीडियो तभी भी लिंक्ड होते हैं। ठीक है, ये हुआ आपका ट्रिमिंग के लिए। पांचवी चीज़ मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, पर फिर भी मैं एक बार दोबारा रिपीट करता हूँ। इफेक्ट्स कंट्रोल के अंदर गया और मैंने देखा कि जो मोशन है, मोशन एट्रीब्यूट के जितने भी सब एट्रीब्यूट्स हैं, स्केल, रोटेशन, एंटी फ्लिकर, ये सब एक्सपेंडेड हैं। देख रहे हो आप, सब एक्सपेंडेड हैं। मैं चाहता हूँ कि मोशन के जितने भी सब एट्रीब्यूट्स हैं वो सारे रिट्रैक्ट हो जाए, ऐसे खुले ना रहें। ऑल्ट प्रेस किया, इस पे या इस पे या इस पे, जो भी एक्सपेंडेड है किसी पे भी एक पे क्लिक कर दीजिए, तो देखिए मोशन के जितने भी सब एट्रीब्यूट्स थे सब रिट्रैक्ट हो गए हैं। वहीं अगर एट्रीब्यूट्स, ये वाले एट्रीब्यूट्स अगर फुली एक्सपेंडेड हैं और नीचे ऑडियो के भी एक्सपेंडेड हैं ये, तो आप किसी भी एट्रीब्यूट के ऊपर ऑल्ट प्रेस करके आप जब माउस क्लिक करेंगे तो सारे एट्रीब्यूट्स मिनिमाइज हो जाते हैं। बहुत यूज़फुल होता है ये वाला, मैं बहुत यूज़ करता हूँ। कई बार आपको बहुत सारे इफेक्ट लगाने पड़ते हैं किसी एक क्लिप के ऊपर और इफेक्ट कंट्रोल बहुत बड़ा हो चुका होता है। अगर आप लुमेट्री इफेक्ट लगाते हो तो लुमेट्री इफेक्ट तो मैं आपको बताऊँ ना, इतना ज़्यादा बड़ा होता है। मान लीजिए इस क्लिप के ऊपर गया मैं, कलर में गया और मैंने एक लुमेट्री इफेक्ट लगा दिया, सॉरी बेसिक करेक्शन, कोई भी लुमेट्री इफेक्ट लगा दिया, उसके ऊपर लुमेट्री इफेक्ट लग गया है, कहाँ गया, ये रहा। ठीक है, अगर लुमेट्री इफेक्ट एक्सपेंड कर रहे हो, देखो ये एक्सपेंड हो गया, ये एक्सपेंड हो गया, सॉरी ये एक्सपेंड हुआ, तो ये तो बहुत बड़ा है। देखिए आप जूम इसको स्क्रॉल करते करते अरे कहाँ गया लुमेट्री, और साथ सोचो आपने एक दो लुमेट्री लगा रखे हैं, बीच में आपने कहीं गॉसियन ब्लर लगा रखे हैं, ब्लैक एंड वाइट लगा रखा है, सैचुरेशन का कुछ लगा रखा है या कोई और इफेक्ट लगा रखा है, तो परेशान हो जाओगे। कुछ नहीं मत करो, और प्रेस करो, इसको प्रेस करो, तो लुमेट्री मेरा, लुमेट्री के जितने भी सब एट्रीब्यूट्स थे वो मिनिमाइज हो गए। लुमेट्री और इसको मिनिमाइज करना है तो ऑल्ट प्रेस कर इसको प्रेस की, तो आपको पूरा इफेक्ट कंट्रोल दिखने लगता है। ओके, ये इसका एक इफेक्ट कंट्रोल का एक फ़ायदा हुआ। दूसरा, मैं अपने वर्क स्पेस में वापस जाता हूँ।
इसमें एक चीज़ और है कि अगर आप टाइमलाइन के ऊपर कहीं भी हो और आपने ऑल्ट प्रेस करके ऐसे स्क्रॉल किया तो आपकी जो टाइमलाइन होती है वो जूम इन जूम आउट होती है। मतलब आप जूम इन जूम आउट कर सकते हो इससे। ट्रैक को भी जूम इन जूम आउट कर सकते हो। यहाँ पर माउस लेकर आओ इस खाली स्पेस की जगह पर, ऑल्ट प्रेस करो, अप डाउन। ज़रूरत पड़ती है इसकी, आप लोग जानते होंगे। जिस पे लेके जाऊँगा वो ट्रैक एक्सपेंड होगा। इस पे लाया तो ये देखिए, इस पे लाया तो ये देखिए। इसको मैं आपको टिल्डी की से बता देता हूँ, ये देखिए, ठीक है। यहाँ पे लाया, यहाँ पर है खाली, ये देखिए। ओके, आप ये कर सकते हो। एक और बहुत बेनिफिट होता है इसका ऑल्ट की का। कभी कभी ना आपको क्लिप्स को बहुत मान्यूट मान्यूट सा मूव करना होता है, बहुत मान्यूट मान्यूट सा मूव करना होता है। देखिए मैं अभी जो बात कर रहा हूँ, देखिए फ्रेम वाइज बात कर रहा हूँ, ठीक है। कभी कभी आपको ना बहुत मान्यूट मान्यूट सा फ्रेम यूज़ करना पड़ता है। क्या होता है, आप ऐसे मूव करते हो ना, अगर आपका स्नैप, कई बार ऐसा होता है कि स्नैप इन थोड़ी सी प्रॉब्लम करता है, कभी कभी आपका थोड़ा सा गैप रह जाता है। और मैं बोल रहा हूँ ना, बहुत सारी क्लिप्स रहती हैं तो दिमाग की दही तो वैसी हो चुकी होती है <laughs> तो थोड़ी बहुत गड़बड़ हो जाती है। कभी कभी ऐसा होता है कि ये इसके ऊपर ओवरलैप कर जाती है थोड़ी सी। तो जब भी ऐसा करना हो ना आपको बहुत माइन्यूट सा भी, तो देखिए सब ये लिंक्ड हैं और सबका जो साइज़ है, जो लेंथ है इसका ऑडियो वीडियो की सेम है। कई बार ऐसा होता है कि ऑडियो वीडियो बहुत डिफरेंट है। मान लीजिए ये इधर है, देखा ये इधर है और मुझे इसको अब इधर लेकर आना है, और इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, और इन दोनों को मैं लिंक कर देता हूँ। अभी मुझे इसको इधर लेकर आना है, तो कई बार ऐसा होता है, और इधर भी एक ऑडियो है, प्रॉब्लम आते हैं, मानिए प्रॉब्लम आते हैं। इन शॉर्ट आप इसको बहुत माइन्यूटली भी मूव कर सकते हैं। वो कैसे देखिए, आप फ्रेम वाइज भी कर सकते हैं। मैं दिखाता हूँ आपको ये, ठीक है। अभी मैं ये फ्रेम वाइज दिखाता हूँ आपको। मैं यहाँ पर हूँ, मैं ऑल्ट प्रेस करूँगा और एक बैक स्पेस दबाऊँगा। देखिए वो सिर्फ एक फ्रेम मूव हो रहा है, एक फ्रेम, एक फ्रेम, एक फ्रेम, एक फ्रेम, जो एक्चुअली आपको पूरी टाइमलाइन के ऊपर आपको ढंग से दिखेगा भी नहीं, पर वो एक्चुअली एक एक फ्रेम मूव हो रहा है, इसलिए हम आपको दिखेगा भी नहीं ठीक से। पर आप जब जूम इन करोगे तब आपको दिखेगा। मतलब जब आपको बहुत हल्का हल्का सा क्लिप को मूव करना होता है, जो आपको माउस से आपकी वो चीज़ आप अचीव नहीं कर पाते हो, तब आप ऐसे ऐसे मूव कर सकते हो, राइट भी मूव कर सकते हो। अप करूँगा तो आपको पता ही है वो क्लिप ऊपर चली जाएगी। ऑल्ट के साथ अगर आप शिफ्ट दबाते हो, ऑल्ट के साथ मैंने शिफ्ट दबाया, मेरे ये देखिए ऑल्ट के साथ मैंने शिफ्ट दबाया हुआ है, और अगर मैं राइट की मूव करता हूँ तो वह 5-5 फ्रेम मूव होगा।
ये 5-5 फ्रेम मूव होगा, ठीक है। राइट की करूँगा तो राइट 5-5 फ्रेम मूव होगा, लेफ्ट करूँगा तो लेफ्ट 5-5 फ्रेम मूव होगा। वही चीज़ है जैसे आप शिफ्ट के साथ आप करते हो प्ले हेड को मूव करने के लिए 5-5 फ्रेम देखिए शिफ्ट के साथ कर रहा हूँ तो प्ले हेड मूव होता है, पर अगर आप, मैंने जो क्लिप सेलेक्टेड है और शिफ्ट के साथ मैंने ऑल्ट भी प्रेस कर दिया, ये देखिए शिफ्ट के साथ मैंने ऑल्ट भी प्रेस कर दिया तो मेरी जो क्लिप सेलेक्टेड है वो मूव होती है 5-5 फ्रेम ऐसे ऐसे करके। ओके, ये थे ऑल्ट के कुछ <laughs> बेनिफिट। मैं एक तभी भी मुझे लग रहा है लास्ट एक रह गया है <laughs> मैं बता देता हूँ। ये क्लिप ली मैंने, ठीक है। कभी कभी ऐसा होता है कि आपने जो ड्रैग किया यहाँ पर, आपको उसमें आपको ऑडियो नहीं चाहिए या सिर्फ ऑडियो चाहिए, वीडियो नहीं चाहिए, तो जिस तरीके से आपने ऑल्ट से आपने इसको सेलेक्ट किया था ना, आप ऐसे डिलीट भी कर सकते हो। मैंने ऑल्ट पहले प्रेस किया और डिलीट कर दिया, ये मैंने डिलीट कर दिया तो मेरा सिर्फ वीडियो पार्ट डिलीट हो गया। वो लिंक्ड फाइल थी, देखिए वो लिंक्ड फाइल थी, वरना आप इसको अनलिंक करते फिर एक एक करके डिलीट करते। आप पहले ऑल्ट प्रेस करो और किसी एक को सेलेक्ट कर लो। अब मैंने सब कुछ छोड़ दिया है, मैंने ऑल्ट बटन भी छोड़ दिया है और क्लिक भी छोड़ दिया, सिंपल डिलीट मार दो, डिलीट मार दिया, ठीक है। सेम चीज़ आप वीडियो के साथ भी कर सकते हो। आपने कुछ सेलेक्ट नहीं किया, ऑल्ट पहले प्रेस किया और इसको सेलेक्ट किया, और मैंने ऑल्ट भी छोड़ दिया है, माउस भी छोड़ दिया और सिंपल डिलीट मार दिया, डिलीटेड। ऑल्ट के बहुत फ़ायदे होते हैं, इनको यूज़ करिएगा। आप कोशिश करिएगा जब भी आप कोई एडिटिंग कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, भले ही स्टार्टिंग में आपको टाइम लग रहा है, इन मेथड्स को आप यूज़ नहीं कर रहे हो, पर मैं बोलूँगा आप करो, अपनी प्रैक्टिस में लाओ। जब आपकी प्रैक्टिस में ये चीज़ आने लगेगी ना, तो देखना अपने आप आपका एडिटिंग का जो स्पीड है वो फास्ट होने लगेगा। आप झुंझलाओगे नहीं, फ्रस्ट्रेट नहीं होगे, अरे यार ये क्लिप यहाँ नहीं थी वहाँ चली गई, वो प्रॉब्लम्स आपके बहुत कम हो जाएंगे। मेरी एक क्लास और टाइमलाइन के, एक नहीं शायद 2-3 <laughs> और बनाऊंगा, पर क्योंकि मैंने आपको बोला था कि मैं अब जो क्लासेस बनाऊंगा वो बनाऊंगा टाइमलाइन के अंदर जो कॉम्प्लेक्सिटीज़ आती है, आप मूव करते हो उधर से उधर, टाइमलाइन एक्चुअली सारा काम आप टाइमलाइन पे ही करते हो ना। टाइमलाइन के ऊपर आप जितना ज़्यादा कंफर्टेबल हो जाओगे, जितना ज़्यादा यूज टू हो जाओगे, टाइमलाइन आपकी उतनी ईजी हो जाएगी और टाइमलाइन को आप उतना ज़्यादा अच्छे से टाइमलाइन के साथ खेल पाओगे। और अगर ये सब कर पा रहे हो तो मतलब आपका एडिटिंग फास्ट हो गया है। कॉपी पेस्टिंग मैं आपको बता चुका हूँ, इफेक्ट्स की भी आप इफेक्ट्स कैसे कॉपी पेस्ट कर सकते हो, और आज मैंने आपको बताया ऑल्ट की के जादू। अगर क्लास अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट्स में कोई भी सवाल हो मेरे से पूछिए। मुझे पता होगा तो आंसर्स दूंगा, नहीं पता होंगे तो मेरे लिए भी अच्छा है, मैं भी उनके आंसर्स ढूंढूंगा और आप लोगों को दूंगा। मैं भी परफेक्ट नहीं हूँ यार, कुछ ना कुछ तो ऐसा होगा जो मुझे भी अभी प्रीमियर में नहीं आता होगा, कोई परफेक्ट नहीं होता है। तो चलिए मिलते हैं मेरी नेक्स्ट क्लास में। Okay, bye bye.